Hello and Welcome to V3 Cars क्या आप जानते हैं कि Altros में एक तरफ जहाँ Tiago और Tigor वाला 1.2 लीटर पेट्रोल एंजन आता है वहीं इसका डीजल एंजन नेक्सॉन वाला है फिर भी इसके पेट्रोल और डीजल एंजन में सिर्फ 4 PS का ही पावर दिफरेंस है लेकिन ये डीजल एंजन 87 Nm जादा टॉक प्रेड्यूस करता है और वो भी कम RPM पे इसका आपकी ड्राइब पे क्या इंपक्त होगा ये हम आपको इस वीडियो में आगे बताएंगे और इसके साथ ही अल्ट्रोस की पेट्रोल और डीजल वर्जिन का इंडेप्थ कम्पारेजन भी करेंगे ताकि आप ये डिसाइड कर सकें कि इन एंजन में से कौन से एंजन आपके लिए बेटर रहेगा इस कम्पारेजन को स्टार्ट करते हैं इन दोनों कार्ज के प्राइस से लेकिन इससे पहले हमारी लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए वी थ्री कार्ज को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को क्लिक करना ना भूले आप हमारी video timeline यूज़ करके किसी भी section पे आगे या पीछे conveniently जा सकते हैं present section हमेशा white cell से marked रहेगा अगर हम Tata Altros के सभी variants और feature packs के combination को देखें तो इसे आप 11 variants में ले सकते हैं दोलो petrol और diesel engine के साथ इन सभी variants के prices अभी आपकी screen पर हैं और जैसा आप देख रहे हैं इन बाकी सभी variants में 1.6 lakh का constant difference है small cars में BS4 petrol और diesel versions का difference usually up to 1.2 lakh होता है लेकिन BS6 emission norms पे upgrade करने पे diesel engines petrol के comparison में और expensive होंगे इस वीडियो में हम ये देखेंगे कि अगर आप Altros के petrol और diesel version को compare करें तो कौन सा engine लेना जादा sensible होगा यानि किस version में आपको better value मिलेगी Tata Altros को चाहे आप petrol engine के साथ ले या डीजल ये बाहर से same ही दिखेगी और इसके dimensions भी same ही है इसे अगर इसके rivals के dimensions से compare करें तो Altros की 1755 mm की width बलीनों से 10 mm और Elite i20 से 21 mm जादा है ये इस segment की सबसे wide car है overall length की बात करें तो Altros बलीनों से 5 mm चोटी है लेकिन Elite i20 से 5 mm बड़ी इस segment की cars के dimensions में जादा major difference ना तो कभी पहले था और ना ही अब है Altros height के मामले में jazz से 21 mm चोटी है लेकिन बलीनों और Elite i20 से 13 और 18 mm बड़ी wheelbase जो leg space पे एक बड़ा impact डालता है Altros में वो बलीनों से 19 mm कम है In fact, Altros का wheelbase Elite i20 के wheelbase से 69 mm चोटा है अब ये देखना बाकी है कि Tata ने Altros की interior space कैसे manage की है क्या Altros, बलीनों और Elite i20 से जादा spacious होगी इसका पता तो हम तभी कर पाएंगे जब हम इसके interior dimensions measure कर लेंगे boot space और fuel tank की बात करें तो इस segment में सबसे बड़ा boot और fuel tank आपको Honda Jazz में मिलेगा लेकिन बाकी dimensions की तरह ही ये भी इसके rival से comparable ही है चलिए, अब Altros के variants and features चेक कर लेते हैं अगर आप style packs को ना consider करें तो Altros 5 variants में आती है XE, XM, XT, XZ and XZ optional चाहे आप diesel Altros consider करें या petrol, इन सबी variants में same features आते हैं अगर आप Altros की variant wise features की details में जाना चाहते हैं तो आप हमारी Altros petrol variants explained video देख सकते हैं इसका link हमने इस वीडियो के description में डाल दिया है अभी आप table में Altros के XE variant के features देख रहे हैं अब XM variant में XE के उपर जो features आते हैं वो देख रहे हैं अब XT के, अब XZ के और अब XZ optional के इन features को ध्यान से देखने के लिए आप video pause कर सकते हैं या timeline यूज करके variant section में आके बाद में भी देख सकते हैं बस डीजल Altros के case में XT, XZ and XZ optional में idle start stop का option नहीं मिलता जो petrol में आता है ये feature car की fuel efficiency इंप्रूव करने में help करता है जब आप गाड़ी को रोग के neutral में डाल देते हैं तो idle start stop feature engine off कर देता है और clutch दबाते ही engine वापिस on हो जाता है इस process में आप कुछ fuel save कर सकते हैं हमने petrol Altros के variants को recently analyze किया है और हमारे ये conclusion है कि Altros का XZ variant best है in terms of the value it has to offer हमारा verdict diesel Altros के लिए भी same ही है क्योंकि petrol और diesel Altros के case में XE और XM variant को छोड़के बाकी सभी variants के बीच का price difference consistent है जहां petrol engine के case में XE और XM variants के बीच का price difference 86,000 रुपीस का है वहीं diesel के case में इन दोनों वेरियंट्स का difference 76,000 है so overall चाहे आप diesel Altros ले या petrol features तो आपको same ही मिलेंगे now the question is क्या आप petrol Altros लेंगे या diesel इस main question का answer देने से पहले चलिए दोनों एंजिन के specs देख लेते है जैसा हमने इस वीडियो की starting में mention किया था Altros के petrol engine की displacement है 1.2 liter और diesel की 1.5 liter इसका petrol engine 86 PS की maximum power बनाता है और diesel engine 90 PS तो power के case में तो दोनों engines में बहुत जादा difference नहीं है लेकिन Altros का diesel engine 200 Nm talk produce करता है petrol engine से 87 Nm जादा इसके साथ ही diesel engine की peak torque 1250 RPM से 3000 RPM तक रहती है और petrol की 130 Nm peak torque 3300 RPM पे अचीव होती है In simple language, अगर आप diesel Altros चला रहे हैं और tachometer पे engine revs 1250 से उपर जाते हैं तो diesel engine का pull petrol engine से जादा strong होगा Altros के petrol और diesel engines दोनों ही BS6 emission norms को meet करते हैं ये दोनों ही 5-speed manual transmission के साथ आते हैं पेट्रोल engine की claim fuel efficiency है 19.05 kmpl और diesel engine की 25.11 kmpl तो अगर हम petrol और diesel engines को sum up करें तो आपको diesel engine में जादा talk मिलेगी जिसकी वज़े से इसकी drivability पेट्रोल engine से बेटर हो सकती है Moreover, diesel engine की claim fuel efficiency भी जादा है तो loose terms में ये पेट्रोल engine से बेटर average देगा तो क्या सभी buyers के लिए diesel altros लेनी जादा sensible है? इसके लिए कुछ math करते हैं डीजल altros petrol के comparison में better drivability देगी लेकिन petrol और diesel altros के same variants में 1.6 lakh का difference है क्या आपको diesel altros पे petrol के comparison में 1.6 lakh rupees extra spend करने चाहिए? इस additional cost को आप तभी break even कर पाएंगे जब आप diesel altros को around 1.4 lakh km चला लेंगे इतना चलाने के बाद ही diesel car की petrol car के comparison में कम running cost आपको 1.6 lakh के around की savings देगी यानि अगर आप daily on an average 100 km car चलाते हैं तो diesel car चलाने के लिए जो extra 1.6 lakh लगाए हैं वो 4 साल में वसूल हो जाएंगे अगर आपकी average running 50 km per day है तो diesel पे spend किया 1.6 lakh 8 साल में recover होगा क्या आपकी car regularly इतनी चलती है? अगर नहीं तो आपको petrol altros लेनी चाहिए इस calculation के लिए हमने petrol और diesel altros की claimed fuel efficiency consider की है petrol का price 73 rupees per liter और diesel का 66 rupees per liter consider किया है ये एक basic calculation है क्योंकि इसमें servicing cost second और third year का insurance premium और loan EMI difference जैसे factors consider नहीं किये और ये सबी diesel के case में जादा होंगे अगर आप सोच रहे हैं कि diesel altros का lower variant ले ले लेंगे यानि XT petrol की जगा XE diesel या XZ urban petrol की जगा XM diesel तो आप features पे major compromise करेंगे तो ये था altros petrol और diesel का comparison जिसके बाद हमें आपको ये clearly बताया कि आपकी कितनी average running होनी चाहिए कि आप diesel altros ले और petrol नहीं वी होप इस वीडियो को देखने के बाद आप अपनी car purchase कुछ easy कर पाए होंगे आप petrol altros लेने की सोच रहे हैं या डीजल या आप हमें comment section में जरूर बताएं lastly let me tell you के हमारी team auto expo से आपको latest information देगी तो हमारे youtube channel subscribe करना ना भूले thanks for watching for more details आप हमारी website www.v3cars.com पे भी जा सकते हैं या हमें facebook और insta पे follow करें सभी links वीडियो की description में available हैं